नमस्कार, तो गणित कक्षा 10 में आज 13.1 प्रश्नावली से दो क्वेश्चन हम कर चुके थे, फर्स्ट और सेकंड। आज तीसरा क्वेश्चन है कि एक खिलौना जिसकी त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर वाले एक शंकु के आकार का है, उसी त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर अध्यारोपित है। इस खिलौने की संपूर्ण ऊंचाई 15.5 सेंटीमीटर है। इस खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम चित्र को समझेंगे। खिलौना कितना है, खिलौने की त्रिज्या कितनी है। ये त्रिज्या खिलौने की दी हुई है 3.5 सेंटीमीटर, यानी इसका ये पूरा व्यास होगा 7, तो त्रिज्या हो गई 3.5। तो इधर देखिए ये दे रखा है अर्धगोला, ये कैसा है, निचला भाग इसका अर्धगोलाकार है, तो अर्धगोले की त्रिज्या आर बराबर 3.5 सेंटीमीटर। आगे कह रहा है उसी त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर अध्यारोपित है। खिलौना जो है, जो शंकु है, शंकु के जो त्रिज्या है ये वाली, इसी त्रिज्या, सॉरी एक मिनट, तो व्यास बता रहे हैं हम, ये त्रिज्या है, इसी त्रिज्या पर एक अर्धगोला आरोपित है। तो दोनों की त्रिज्याएं सेम है, तो इसलिए दे दिया है कि शंक्वाकार, वो सॉरी गोलाकार भाग की त्रिज्या और शंक्वाकार भाग की त्रिज्या, दोनों त्रिज्याएं समान हो गई। शंक्वाकार भाग की ऊंचाई 15.5, ये पूरी ऊंचाई जो है 15.5 दी हुई है ये वाली। तो अब इसमें से ये त्रिज्या ये भी तो है, ये त्रिज्या मतलब ये ऊंचाई बराबर हो गई, तो ये ऊंचाई घटा दी जाएगी यहाँ से, यहाँ से नीचे की ऊंचाई जो है वो हम घटा देंगे ये इसके बराबर, नीचे की ऊंचाई ये यहाँ से यहाँ तक की ऊंचाई 3.5 है, ये घटा देंगे 15.5 में से तो 12 सेंटीमीटर बचेगी। तो ये ऊपर वाली ऊंचाई, ये ऊंचाई 12 सेंटीमीटर हो गई। तो ये शंक्वाकार भाग की ऊंचाई एच बराबर 12 सेंटीमीटर। अब हमें निकालनी है क्या, आर दी है 3.5 और एच दी है 12, एल निकालनी है ये वाली ऊंचाई तिर्यक, ये वाली ऊंचाई, तो एल निकालेंगे, तिर्यक ऊंचाई एल बराबर under root R square plus sorry H square plus R square, ऐसे निकाल लेंगे। यही सूत्र जो है, तो शंक्वाकार भाग की ऊंचाई है, हमने तिर्यक ऊंचाई निकाल दी है। अब हम क्या करते हैं, एच स्क्वायर और एल स्क्वायर के फार्मूले से ही हमने शंक्वाकार भाग की तिर्यक ऊंचाई निकाली है। अब इस ऊंचाई से ये एल हमारी आई है 12.5, 12 का बारह बारह एक सौ चवालीस और 3.5 का 12.25 हो गया, दोनों को जोड़ दिया 156.25 हो गया, इसका वर्गमूल लिया तो ये हो गया 12.55।
अब हमारे पास खिलौने का पृष्ठीय क्षेत्रफल, जब हम खिलौने का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे तो हमें दो चीज़ें याद रखनी है। कौन कौन सी दो चीज़ें याद रखनी है? देखिए, एक तो इस वाले शंक्वाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल, शंक्वाकार भाग का ये वाला शंक्वाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल और नीचे अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो दोनों क्षेत्रफलों को दोनों क्षेत्रफलों को जब हम ज्ञात करते हैं तो हमें सबसे पहले क्या करना है, दोनों क्षेत्रफलों को ज्ञात करने के लिए खिलौने का पृष्ठीय क्षेत्रफल pi R L, pi R L plus two pi R. अब पाई आर एल क्यों लगा है? ये जो शंक्वाकार भाग था, ये वाला भाग, इसका क्षेत्रफल है, ये पाई आर एल है, और ये जो नीचे जो अर्धगोला दिया था, ये वाला अर्धगोला नीचे दिया था, इस अर्धगोले का टू पाई आर पूरे गोले का होता है चार बटे sorry four pi R square होता है, पूरे गोले का फोर पाई आर स्क्वायर होता है, तो अर्धगोले का क्या होगा, टू पाई आर स्क्वायर. अब हमने यहाँ पर इधर भी पाई आर है, इधर भी पाई आर है, पाई आर हमने ले लिया कॉमन, हमारे पास बचा L plus two R, pi का मान बाईस बटे सात रख दिया गुणे आर का मान तीन दशमलव पाँच और एल की value plus two into R, two R बचा था। ये वैल्यू हमारी बाईस सात तीन दशमलव पाँच से सात करें तो ये दो रह गया, दो से ये कट जाएगा तीन दशमलव पाँच, यानी ये सात हैं, सात पंजे पैंतीस ये वाले कट गए तो जीरो दशमलव पाँच आ गया, इधर बाईस रह गए जीरो दशमलव पाँच और बारह दशमलव पाँच और प्लस ये पैंतीस दूना सत्तर सात हो गए तो ये हो गए उन्नीस दशमलव पाँच। इधर इस जीरो दशमलव पाँच का इसमें गुणा किया बाईस में तो ग्यारह आ गया। अब ग्यारह गुणे उन्नीस दशमलव पाँच तो ये हमारा आंसर आ रहा है पृष्ठीय। अब खिलौने का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना हो रहा है, इक्कीस दशमलव दो पाँच हो रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सात सी एम वाले एक घनाकार सात सेंटीमीटर वाले एक घनाकार ब्लॉक के ऊपर अर्धगोला रखा हुआ है, अर्धगोले का अधिकतम व्यास क्या हो सकता है? इस प्रकार बने ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब देखिए सात सेंटीमीटर वाले एक घनाकार, ये घन है, ये सात सेंटीमीटर, और इस पर घन पर कोई भी घन की जो एक भुजा होगी बाहरी, उस भुजा को अगर हम बनाएंगे, फलक बनाएंगे, कोई भी घन का हम फलक बनाएंगे तो ऐसा आएगा बाहर वाला फलक। ये देखो दिया इस तरीके से फलक बाहर वाला। और इस पर अगर हम क्या करेंगे, एक अर्धगोला ऐसे काटेंगे इसमें से, तो इसका ये व्यास हो जाएगा, ये इधर व्यास हो गया। तो अब इसका ये व्यास कितना है, सात सेंटीमीटर, ये पूरा व्यास सात सेंटीमीटर है। अब इसका व्यास से हमें आर निकालनी है आधी, तो आर कितनी हो जाएगी, थ्री पॉइंट फाइव, सेवन बटे टू हो जाएगी आर। तो दिया है घनाकार ब्लॉक, एक मिनट, घनाकार ब्लॉक का किनारा सात सेंटीमीटर और अर्धगोले का अधिकतम व्यास डी बराबर सात सेंटीमीटर, त्रिज्या कितना हो जाएगी, सात बटे दो। अब पृष्ठीय क्षेत्रफल घनाकार ब्लॉक का क्षेत्रफल प्लस अर्धगोले का क्षेत्रफल प्लस माइनस अर्धगोले से ढके एक वृत्त का क्षेत्रफल, अर्धगोले से ढके एक वृत्त का क्षेत्रफल, मतलब जो भाग ये तो पूरा इसका पृष्ठ था और इस पर एक अर्धगोला रखा गया है, तो जो भाग अर्धगोले से ढक जाएगा उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें नहीं निकालना है, तो इसीलिए यहाँ पर ये माइनस किया गया है। तो अब पृष्ठीय क्षेत्रफल में देखिए क्या है, घनाकार ब्लॉक, ये पूरा ब्लॉक है, घन है जो, इस घन का क्षेत्रफल पूरे का, और इस पूरे घन के क्षेत्रफल के बाद में अर्धगोले का क्षेत्रफल, जो ये अर्धगोला ऊपर रखा हुआ है इसका क्षेत्रफल, और इस अर्धगोले ने जो भाग ढका होगा वो वृत्ताकार ढका होगा, उस वृत्त का क्षेत्रफल ये वाला ढक, ये वाला माइनस किया जाएगा। तो इस वाले को माइनस करने के लिए यहाँ दिया हुआ है ये अर्धगोले से ढके वृत्त का क्षेत्रफल। अब ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल सिक्स ए स्क्वायर क्या होता है, जो घनाकार ब्लॉक है उसका होता है six A square plus two pi R square, two pi R square ये अर्धगोले का हो गया, और minus pi R square, pi R square होता है वृत्त का। तो ये घटना है इसमें से जो वृत्ताकार आकार घेरे हुए, इसमें से six A square plus pi R square, A का ए बराबर घन का किनारा दिया हुआ है, ए हमारी कितनी है, ये सात है ए, तो छः इंटू सात का स्क्वायर, पाई का मान बाईस बटे सात रख दिया, और आर का स्क्वायर ये टू बार are square कर लिया। अब देखिए यहाँ पर ये कहोगे कि ये जो घटाया गया वो कहाँ चला गया, यहाँ दिया है टू पाई आर स्क्वायर और यहाँ दिया पाई आर स्क्वायर, तो एक पाई आर स्क्वायर बचा वही यहाँ रह गया। अब <coughs> छः तो छः ही आ गया, सात का वर्ग किया उनचास हो गए, और बाईस बटे सात, बाईस बटे दो, एक सात से एक सात कट गए ये वाले, ठीक है। और इस दो से ये बाईस काट दिए, ग्यारह हो गया, तो ग्यारह सात सतहत्तर बटे दो, एक दो रह गए नीचे। अब इनका हमने किया जो कैलकुलेट करेंगे वो इस तरीके से छः का करेंगे नौ में, नौ छक्का चौवन की चार और नौ चौक छत्तीस और नहीं नहीं छः चौक चौबीस, छः चौक चौबीस और पाँच उनतीस, दो सौ चौरानवे ये आ गया। और इधर प्लस लगा हुआ है, ये सात का भाग दे दिया इसमें, सात दो का भाग दे दिया, दो तिया छः, एक बचा, फिर दो अट्ठे सोलह, फिर एक बचा, फिर दो सत्ते चौदह, दो पंचे दस। तो इस तरीके से <coughs> इनको हमने जोड़ लिया, ये हमारा पृष्ठीय क्षेत्रफल आ गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसी में, क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच में हम देख रहे हैं, दिया हुआ है कि एक घनाकार ब्लॉक के एक फलक को अंदर की ओर से काटकर एक अर्धगोलाकार गड्ढा इस प्रकार बनाया गया है कि अर्धगोले का व्यास घन के किनारे के बराबर है। शेष ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब एक घनाकार ब्लॉक है, ये पूरा ये घनाकार ब्लॉक है। इस ब्लॉक में एक अंदर अर्धगोला, उसमें ऊपर से अर्धगोला ढका गया, इसमें अंदर से अर्धगोला काट दिया गया ये, और इसका जो अर्धगोले का व्यास है वो घन के किनारे के बराबर है। तो अब ये कह रहा है कि ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब हमें यहाँ पर क्या माना, अर्धगोले का व्यास डी है और डी बराबर क्या है, एल इकाई। त्रिज्या क्या हो गई आर बराबर एल बटे टू इकाई। जब ये वाला पूरा हमने एल मान लिया तो त्रिज्या इसकी आधी हो जाएगी, एल बटे टू हो जाएगी। अब यहाँ पर घन का किनारा अर्धगोले के व्यास के बराबर है, तो शेष बचे पृष्ठीय का शेष बचे ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पहले तो है घनाकार ब्लॉक का क्षेत्रफल, ये पूरे घन है इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस अर्धगोले का क्षेत्रफल प्लस ये अर्धगोला जो है अंदर की तरफ धसा हुआ है इसका क्षेत्रफल माइनस अर्धगोले से ढके एक वृत्त का क्षेत्रफल। जो ये काट के अर्धगोला निकाल दिया गया, यहाँ पृष्ठ रह ही नहीं गया। अब जब यहाँ फलक उसका घन का पृष्ठ नहीं रहा तो घन के पृष्ठ में से ये वृत्ताकार स्थिति घटा दी जाएगी, तो ये अर्धगोले से वृत्त का क्षेत्रफल हो गया। अब वही सेम इसके फार्मूले हैं, सिक्स ए स्क्वायर इसका हो गया और टू पाई आर स्क्वायर इस अर्धवृत्त का हो गया, और minus pi r square sorry ये अर्धगोले का हो गया और माइनस पाई आर स्क्वायर इस वृत्त का हो गया। अब फिर वही ये टू पाई आर स्क्वायर है और ये पाई आर स्क्वायर है, तो टू पाई आर स्क्वायर में से एक पाई आर स्क्वायर बचेगा हमारे पास, ये आ गया नीचे। Six into L square plus pi into L upon two का square, six L square plus pi L square upon four. LCM लिया चार, चार संग चौबीस L square plus pi r pi L square बटे चार, तो एक बटे चार को हमने बाहर ले लिया, चौबीस प्लस पाई इंटू एल वर्ग इकाई इसका जो है पृष्ठीय क्षेत्रफल हो गया।